अब हम एक बहुत ही अहम मौजू पे गुफ्तगू करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स इन दोनों चीज़ों में डिफ्रेंशिएट करने में अक्सर कंफ्यूजन का शिकार रहते हैं। जब हम स्टूडेंट से उसकी रिसर्च में Theoretical फ्रेमवर्क ऑफ स्टडी या Conceptual फ्रेमवर्क ऑफ स्टडी की बात करते हैं तो अक्सर इन दोनों में डिफ्रेंशिएट करना दिक्कत का बायस बनता है। हम इस मॉड्यूल में इनके बारे में इनको सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद फिर ये देखेंगे कि इनमें आपस में फ़र्क किन चीज़ों में है और ताल्लुक़ किन चीज़ों में होता है। पहले हम इस कॉन्सेप्ट पे बात कर लेते हैं। देखिए, theory, theoretical framework, conceptual framework, ये बातें आप बार बार आप सुनते हैं। इनको अगर हम यूँ समझ लें कि मैं जब भी कोई रिसर्च करना चाहता हूँ तो उस रिसर्च के फिनोमिना को सामने रखूँ। फ़र्ज़ कर लें आप रिसर्च करना चाहते हैं effect of variable A on variable B, या आप स्टडी करना चाहते हैं रिलेशनशिप किसी सेट ऑफ वेरिएबल्स के दरमियान, तो ये जो इफ़ेक्ट है या ये जो लफ्ज़ रिलेशनशिप हम इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये फिनोमिना कहलाता है। ये बात हम इससे पहले एक मॉड्यूल में जहां हम टॉपिक की फॉर्मेशन की बात कर रहे थे वहां इसको हमने डिस्कस किया था। अब बहुत सारे वेरिएबल्स के दरमियान जब तक ये फिनोमेना लॉजिकल नहीं होता, यानी मैं जिन वेरिएबल्स के दरमियान इफ़ेक्ट या रिलेशन देखने जा रहा हूँ वो किसी थ्योरी से सपोर्टेड नहीं होता, तो ऐसी रिसर्च की फाइंडिंग्स की वैलिडिटी पे लोग अक्सर शक करते हैं, यानी उनकी फाइंडिंग्स हो सकता है कि रेलेवेंट ना हो। तो मैं टॉपिक बनाते वक्त और फिर उसके बाद उसका Theoretical फ्रेमवर्क बनाते वक्त इस बात का ध्यान रखता हूँ कि जिस फिनोमिना को वेरिएबल्स के दरमियान जिस फिनोमिना को मैं स्टडी करने जा रहा हूँ वो लॉजिकली दुरुस्त है या नहीं है। ये जो उसके दुरुस्त होने का लॉजिक है ये मुझे थ्योरी से मिलता है। अब थ्योरीज बेसिकली देखें किन चीज़ों का नाम है। थ्योरीज बुनियादी तौर पे कॉन्सेप्ट और आइडियाज़ को आपस में कनेक्ट करती हैं, मुख्तलिफ प्रेमिसेस को आपस में कनेक्ट करती हैं, और वो कनेक्शन उन प्रेमिसेस का।
बेस में एक बहुत बड़े एविडेंस के साथ जुड़ा होता है जो ओवर द पीरियड लोगों ने एक्यूमुलेट किया होता है, उसमें सेंस वहाँ से डेवलप होती है। जब भी मैं कोई चीज़ देखना चाहूँ अपनी रिसर्च में तो मुझे सबसे पहले ये देखना चाहिए कि इस फिनोमेना की को सपोर्ट करने वाली थ्योरीज कौन सी हैं, यानी कौन से प्रेमिसेस हैं Theoretical जो इस बात को इंडोर्स करते हैं कि जो चीज़ मैं देखने जा रहा हूँ वो लॉजिकली करेक्ट है। मैं जब देखूँगा तो उसके रिजल्ट्स क्या आएंगे वो और बात है, लेकिन उनको आपस में लॉजिकली तो कनेक्ट होना चाहिए। तो जब मैं ये कोशिश करता हूँ तो इसके इसको आप कहते हैं कि मैं अपनी रिसर्च को थ्योरी से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा, अब उस थ्योरी से कनेक्ट होने के बाद मुझे उसका एक Theoretical फ्रेमवर्क चाहिए। Theoretical फ्रेमवर्क का मतलब कि ये लाजमी नहीं कि जिस फिनोमेना को आप स्टडी करें वो हमेशा एक थ्योरी से ही सपोर्टेड हो, उसके मुख्तलिफ हिस्से सपोर्ट के लिए आप मुख्तलिफ थ्योरीज में से ड्रॉ कर सकते हैं या उनसे कनेक्ट कर सकते हैं। अब जब मैं ये वजाहत करने की कोशिश करूँगा, एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि मेरी जो स्टडी है वो इन थ्योरीज के ज़रिए से या इनसे इन लाइन है, जब मैं उसको शेप दे रहा था, जब मैं स्टडी को डिज़ाइन करने लगा हूँ तो जो स्टडी में जिन प्रेमिसेस को देखने का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ वो उस थ्योरी से कनेक्टेड हैं जिस थ्योरी की बुनियाद पे मैंने इन बिहेवियर्स के दरमियान या इन वेरिएबल्स के दरमियान मैंने कनेक्शन जोड़ा हुआ है। इस बात को इस्टेब्लिश करने को कि आपका स्टडी होने वाला फिनोमेना किसी एग्जिस्टिंग थ्योरी के प्रेमिसेस के साथ मिला हुआ है, जुड़ा हुआ है, अलाइंड है, इस काम को जब मैं करने की कोशिश करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि मैं Theoretical फ्रेमवर्क बना रहा हूँ रिसर्च का। अगर Theoretical फ्रेमवर्क एग्जिस्ट ना करता हो या इस पर ध्यान ना दिया जाए तो आप सोचिए कि इस कई ऐसी रिसर्चेज हो जाएंगी जिनमें Theoretical लॉजिक नहीं होगा, वो बेशक मेथडोलॉजिकली करेक्ट हो जाएं, बेशक उनका एनालिसिस किसी तरह के रिजल्ट प्रोड्यूस कर दे, लेकिन जब जब तक वो लॉजिकली करेक्ट नहीं होंगे तो उन वो वाली फाइंडिंग्स हमारे लिए मिसलीडिंग हो सकती हैं। इसी तरह जब Theoretical फ्रेमवर्क बना तो उसके साथ दूसरी चीज़ जो आप डेवलप करते हैं वो Conceptual फ्रेमवर्क है। Conceptual फ्रेमवर्क का ताल्लुक थ्योरी कनेक्शन से नहीं है। Conceptual फ्रेमवर्क बेसिकली आपकी स्टडी में मौजूद वेरिएबल्स, आपके सब्जेक्ट्स।
को मिला के, स्टडी की मेथडोलॉजी, उसके डिज़ाइन को मिला के आप एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स ड्रॉ करते हैं। बेसिकली आप एक लॉजिकल आर्गुमेंट डेवलप करते हैं कि रिसर्च के जितने एस्पेक्ट्स हैं, यानी उसमें आपके मेथडोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें भी हैं जिनमें डिज़ाइन है, सैंपल है, टूल है, इसी तरह उन इवेंट्स के टाइम लाइन पे होने की तरतीब है, वेरिएबल्स के आपस में इंटरेक्शंस हैं। आपकी स्टडी में टाइमलाइन के अगेंस्ट वो कैसे कंडक्ट किए जाएंगे और कंडक्ट करने का वही सीक्वेंस सबसे अप्रोप्रिएट है जो आप प्रपोज कर रहे हैं। इस बात को आर्गू करने के लिए आप कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क बनाते हैं। मिसाल आप यूँ ले लीजिए, फ़र्ज़ कर लें कि मैंने ये देखें, हर स्टडी में ये चीज़ें होती हैं, वेरिएबल्स भी होते हैं, उनके आपस में कनेक्शंस भी होते हैं, मेथडोलॉजी भी होती है। मेथडोलॉजी से मुराद है डिज़ाइन है, टूल्स हैं, सैम्पल है, फिर एनालिसिस के भी तरीके होते हैं, डाटा रिकॉर्डिंग के भी तरीके होते हैं, सब स्टडीज़ में होते हैं। लेकिन अगर इनकी तरतीब, इनके दरमियान टाइमिंग्स, इन चीज़ों को बदल दिया जाए तो इसका स्टडी पे इम्पैक्ट आता है। मैं अपने कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क में ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि जिस तरीके से मैंने इनको तरतीब दिया है, जिस जिस टाइम लाइन पे, यानी जितने जितने सीक्वेंस में और जितने जितने टाइम डिफरेंस के साथ मैं इनको कर रहा हूँ, यही इस स्टडी को कंडक्ट करने का सबसे बेहतर सीक्वेंस हो सकता था। इस बात को आर्गू करना और लोगों के सामने प्रेजेंट करना जो है ये कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क कहलाता है। तो कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क का ताल्लुक स्टडी के कंडक्ट के साथ है, उसकी मेथडोलॉजी के साथ है, उसके मुख्तलिफ पार्ट्स के होने के साथ है, जबकि Theoretical फ्रेमवर्क का ताल्लुक अपने वेरिएबल्स को, अपने फिनोमेना को लॉजिक से जोड़ने का नाम है, Theoretical लॉजिक के साथ मिलाने का नाम है। तो इस इस डिफ्रेंसिएशन के साथ हम आने वाले मॉड्यूल्स में इन इन दोनों के कंपोनेंट्स के बारे में भी गुफ्तगू करेंगे।